Assalamualaikum, welcome to student tube, आज के इस lecture में chapter 8, elimination exercise है 8.1, question है 7, eliminate a from the following, part 2 है यहाँ पर, सबसे पहले equation लिखते है, so 4 a plus 3 x is equal to 22, यह है equation 1, then है 5 a minus 4 x is equal to 43, equation 2, so from 1, 1 क्या है, हमारे पास 4 a plus 3 x is equal to 22, so हमें a को एक तरफ करना है, तो यहाँ पर अगर हम देखें, तो पहले तो 4 a को एक तरफ कर लेते हैं, और बाकी हो गए, 22 minus 3 x, ठीक है, minus का 3 x उदर चला गया, 4 a इदर रहे क्या, आप यहाँ पर सिर्फ a को इदर करना है, तो यहाँ पर a is equal to multiply हो रहे, divide हो जाए यहाँ पर, so यह होगा equation 3, ठीक है, so put 3 in 2, put 3 in 2, so 2 लिखेंगे, 5 a की जगा पर आजाएगी, यह equation यानिके, 22 minus 3 x upon 4, ठीक है, फिर minus 4 x is equal to 43, so यहाँ पर यह हो जाएंगे, 110 minus 15 x upon 4 minus 4 x is equal to 43, तो यहाँ पर lcm लेंगे, तो यह हो जाएगा, 4 110 minus 15 x और minus 16 हो गया, ठीक है, और साथ में x भी है, is equal to 43, 43, so यहाँ पर, 110 minus, अब यह दिनो minus पर प्लस होंगे, 31 x is equal to, अब यहाँ पर जो है, 4 जो यहाँ डिवाइड हो रहा है, वहाँ जाका, multiply होगा, तो यह 4 और 43 को हमने multiply गया, यह हो गया, 172, ठीक है, so 110 minus 172 is equal to 31 x, तो यहाँ पर यह minus होए, तो रहे गया है, minus का 62 is equal to 31 x, so, x is equal to, 62 upon 31, 31 बंजर 31, and 2 पर, 62, minus का है, यह 62, so x is equal to, minus 2, answer, तो यह था अच्छ का question, I hope कि आपको अच्छे समझ आ गया होगा, मजीद exercises and questions के लिए, चांगो करें, subscribe, साथ ही अपने classmate and friends से शेयर भी जरूर करें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए, अला हाफिस,